का निधन हो गया है। उनके निधन से जुड़ी ये बड़ी खबर, satish kaushik की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है सामने। हार्ट अटैक पड़ने से हुआ है satish kaushik का निधन। satish kaushik के निधन मामले में दिल्ली पुलिस जांच करेगी। अभिनेता satish kaushik के निधन पर सीएम ने भी दुख जाहिर किया, उन्होंने शोक जताया है। ट्वीट कर लिखा, satish kaushik जी के असामयिक निधन से मैं बेहद स्तब्ध हूं, परिवार को दुख सहने की शक्ति प्रदान करें, सीएम ने लिखा। हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले से संबंध रखते थे satish kaushik. बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे दें, satish kaushik के निधन से जुड़ी ये बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जहां उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आ गई है। बताया जा रहा है कि हार्ट अटैक पड़ने से satish kaushik का निधन हुआ है। और मेरे साथ विशेष संवाददाता सुशील सिंह जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी देने के लिए। सुशील, देखिए, बहुत ही हैरान कर देने वाली ये खबर सामने आई थी, satish kaushik का अचानक से निधन हो जाना। अभी बताया जा रहा है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हार्ट अटैक हुआ है, और क्या जानकारी मिल रही है उनके निधन से जुड़ी?
अब बिल्कुल सृष्टि, देखिए जिस तरह से डायरेक्टर और actor satish kaushik का निधन हुआ और उसमें देखा जा रहा था कि इस पूरे मामले में अब दिल्ली पुलिस जांच करेगी, देखेगी। चूंकि बीती रात उन्हें चेस्ट में पेन की शिकायत के बाद गुरुग्राम के फोर्टिस अस्पताल लाया जाया गया था, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद पाया कि वो ब्रॉड डेड है, यानी उनकी मृत्यु पहले ही हो चुकी है। हालांकि जैसे ही इस मामले की जानकारी दिल्ली पुलिस को लगी, दिल्ली पुलिस करीब सुबह पांच बजे शव को लेकर दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल पहुंची दिल्ली, जहां इनका पोस्टमार्टम हुआ है। और पोस्टमार्टम के में जो शुरुआती जानकारी आ रही है उसके मुताबिक शरीर पे कहीं कोई चोट के निशान नहीं मिले हैं और डेथ का कॉज कहीं ना कहीं हार्ट अटैक माना जा रहा है। हालांकि विस्तृत जांच की आवश्यकता है और मुझे लगता है कि यही वजह है कि दिल्ली पुलिस अब इस मामले में जांच करेगी।
हम्म,
अमूमन जब इस तरह के डेथ्स होते हैं तो उसमें जो कार्रवाई होती है उसके तहत सीआरपीसी की 174 के तहत पुलिस कार्रवाई करती है और अमूमन जहां कहीं संदेहास्पद होता है या संदिग्ध मामला होता है तो उसमें पुलिस अपना अनुसंधान भी पैरेलल अनुसंधान करती है और इस मामले में भी पुलिस अब अनुसंधान करेगी, जांच करेगी, उन तमाम लोगों से पूछताछ होगी जो लोग कहीं ना कहीं बीती रात पार्टी में थे।
हाँ।
यह भी जानकारी है कि बिजवासन इलाके में एक फार्म हाउस में पार्टी चल रही थी जहां satish kaushik पहुंचे थे, परिवार समेत पहुंचे थे और वहीं इन्हें पार्टी के बाद करीब डेढ़ बजे रात में इन्हें चेस्ट पेन की शिकायत हुई और इन्होंने ड्राइवर को बोला कि इन्हें अस्पताल ले जाया जाए, जिसके बाद यह पूरी घटना घटी है।
हम्म
अब यह माना जा रहा है कि इनका पार्थिव शरीर दिल्ली से मुंबई के लिए रवाना होगा, जहां एयर एम्बुलेंस की मदद से वहां मुंबई बरसोवा इलाके में ले जाया जाएगा, जहां इनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।
हम्म हम्म सुशील, देखिए बॉलीवुड जगत में भी कहीं ना कहीं इस खबर को सुनकर हैरानगी जो है वो सामने आ रही है, अलग अलग तरह के ट्वीट सामने आ रहे हैं। इधर मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने भी ट्वीट किया, परिवार को दुख सहने की शक्ति प्रदान करे उन्होंने ऐसा कहा है। साथ ही हरियाणा के नजरिए से अगर देखूं तो हरियाणा को इससे कितना नुकसान हो, हो, हो सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप भी जानते हैं कि हरियाणा में जो फिल्म इंडस्ट्री एक स्थापित करने की कोशिश जो हो रही थी उसमें कहीं ना कहीं एक वो बहुत बड़ी भूमिका निभाने वाले थे।
अब बिल, बिल्कुल सृष्टि, देखिए 2019 का मुझे वक्त याद है जब हरियाणा में नई न्यू पॉलिसी लागू की गई थी, फिल्म पॉलिसी बनाने की बात की जा रही थी, जो उस पॉलिसी को लेकर गवर्निंग काउंसिल बनी थी, उस काउंसिल में बतौर चेयरमैन satish kaushik ने बतौर चेयरमैन थे, बने थे और पूरी पॉलिसी तैयार की गई। कई हरियाणा सरकार के अधिकारी, हरियाणा सरकार के सलाहकार, मुख्यमंत्री के सलाहकार मुंबई भी गए थे, तमाम कलाकारों से बातचीत की गई थी और उस वक्त यह माना जा रहा था कि यह पॉलिसी लागू करने के बाद तमाम वो कलाकार जो पहले पर्दे पर जाने के लिए अपना पह, अपनी पहचान बनाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, उन तमाम लोगों को बेहतर मौका मिलेगा और कहीं ना कहीं हरियाणा में भी फिल्म इंडस्ट्री बिल्कुल अच्छे तरह से वो ग्रो करेगी, आगे बढ़ेगी और यहाँ फिल्म सिटी बनाया जाएगा, इसका जिक्र भी किया गया था।
हम्म। जी।
और तमाम, चाहे गुरुग्राम हो, फरीदाबाद हो, मोरनी हिल्स हो या फिर कुरुक्षेत्र हो, इन तमाम इलाकों का सर्वे भी किया गया था। और उसके बाद उस satish kaushik के साथ लगातार मुख्यमंत्री मिलते रहे थे, बातचीत हुई और अब न्यू पॉलिसी के तहत हरियाणा में फिल्म सिटी बनाने की योजना थी।
हम्म।
और कई इंटरव्यूज मैंने देखे थे, कई इंटरव्यूज में यह satish kaushik ने स्वीकार किया था कि उनका सपना है कि उनका कहीं ना कहीं जुड़ाव हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले से रहा है, उनका पैतृक निवास महेंद्रगढ़ जिला है और वो चाहते थे कि हरियाणा में अपना फिल्म इंडस्ट्री ग्रो करे और इसको लेकर फिल्म सिटी बने।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और यही वजह था कि अभी हरियाणा फिल्म प्रमोशनल बोर्ड के वो चेयरमैन भी थे।
हम्म।
तमाम हरियाणा के जो कलाकार हैं उनसे उनकी बातचीत हो रही थी।
हम्म।
उनकी पत्नी जो शशि कौशिक हैं, उन्होंने छोरी छोरों से कम नहीं करके एक मूवी का भी प्रोडक्शन किया था और हरियाणवी संस्कृति को दिखाने की बात हुई थी।
जी। हम्म।
अब इससे आज मैं देख रहा था सुबह मुख्यमंत्री का ट्वीट बड़ा बेहद ही भावुक ट्वीट था।
हम्म। हम्म।
हालांकि इसको लेकर आपको बता दें कि प्रधानमंत्री ने भी दुख जताया है और प्रधानमंत्री ने भी एक ट्वीट के माध्यम से तमाम शोक संवत परिवारों को संवेदना दी है, गहरी संवेदना व्यक्त की है। लेकिन मुख्यमंत्री का जब ट्वीट करें हम, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का, तो कहीं ना कहीं उसमें भावुकता जरूर नजर आ रही है।
हम्म।
और वो भावुकता उस सिलसिले में मैं देख सकता हूं कि हरियाणा के लिए एक बड़ा आघात के रूप में देखा जा रहा है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि हरियाणा में फिल्म, फिल्म सिटी बनाने की बात हो रही थी, उसको लेकर हरियाणा का फिल्म इंडस्ट्री को ग्रो करने की बात हो रही थी, एक अलग पहचान दिलाने की बात हो रही थी और उससे पहले satish kaushik का निधन हुआ है।
हम्म। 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 बिल्कुल, और बड़ी उम्मीदें थी कहीं ना कहीं उनसे, और ग्रो करने में भी बहुत मदद मिलती satish kaushik कौशिक के अगर नेतृत्व में ये सब होता तो। आ, लेकिन क्योंकि आ, बहुत ही दुखद ये खबर है बॉलीवुड जगत की अगर मैं सुशील बात करूं तो बॉलीवुड जगत इसको किस तरह से देख रहा है, हम देख रहे हैं अलग अलग ट्वीट सामने आ रहे हैं। खासतौर पर जिस तरह से अनुपम खेर का ट्वीट सामने आया, उन्होंने लिखा कि हैरान हूं, कभी सोचा नहीं था कि अपने प्रिय मित्र satish kaushik के लिए इस तरह का ट्वीट करना पड़ेगा।
बिल्कुल, देखिए सृष्टि, छियासठ साल की उम्र में निधन हुआ है और अनुपम खेर ने जो ट्वीट किया उसमें लिखा कि 45 सालों का साथ था, यानी दिल्ली किरोड़ी मॉल कॉलेज से होते हुए एनएसडी satish kaushik पहुंचे थे और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के बाद वहीं मुलाकात अनुपम खेर से हुई। उसके बाद मुंबई एफटीआई पहुंचे और फिर फिल्मों में शुरू हुए, थिएटर के तहत फिल्म में, और पहले कलाकार से शुरुआत उन्होंने की और बाद में प्रोड्यूसर और डायरेक्टर के तौर पे भी अपने आप को स्थापित किया वहां पे। और निश्चित तौर पे सबसे ज्यादा जो जुड़ाव रहा वो कहीं ना कहीं अनुपम खेर, रजा मुराद समेत तमाम कलाकारों के साथ उनका बेहद मजबूती के साथ जुड़ाव रहा। और यही वजह है कि तमाम कलाकार ट्वीट्स कर रहे हैं, उनके आवास पर पहुंच चुके हैं और पार्थिव शरीर का इंतजार कर रहे हैं। जब पार्थिव शरीर वहां पहुंचेगा और फिर अंतिम दर्शन के बाद उनके लास्ट राइट्स में तमाम लोग शामिल होंगे।
चलिए सुशील, बहुत शुक्रिया और आप बने रहिए हमारे साथ क्योंकि अगली खबर पर भी आपसे जानकारी लेंगे। फिलहाल बता दें कि बॉलीवुड जगत में ये बेहद दुखद खबर आज सामने आई।